समंदर की बात आते ही हम तो बहुत excited हो जाते हैं इसके बारे में जानने के लिए आपने tv में या real life में कभी सार गया वेल तो देखा ही होगा पर मैं आज जो आपको दिखाने वाला हूँ सायद ही आपने कभी नहीं देखा होगा कुछ ऐसे समंदर की प्रजाती जो एक्चुली में एक्जिस्ट करते हैं तो चलिए बिने डाइम विश्ट के सुरू करते हैं मिश्टर एपिसोड पार्ट फाइफ नमबर वन डॉग फिस दोस्तों आपने कभी ना कभी डॉग फिस का नाम तो सुनाई होगा पर क्या आपने ये फिस को कभी देखा है जापन की सुनामी में ये अजीब से दिखने वाले फिस आ गई थी ये फिस आधा कुट्ता आधा मचली है जिसमें बहुत सारे नुकीले दांत थे ये मचली कभी भी नहीं देखी गई थी दरसल सुनामी के कारण ज्यादा एफेक्ट फुकुजीमा पावर प्रांट के उप इसली प्रेडियूस हुआ कापा दोस्तों कापा का नाम तो आपने बसपर में जरूर सुना होगा दोरेमों नीजा है तोड़ी या ऐसे ही जापनीज कार्टून में ज्यादा कापा को दिखाया जाता है पर ये कापा असली में है कि नहीं ये बात किसी को भी पता नहीं अग प्रिजों को से नीकलेंगे क्यूंकि कापा सेरे काहानियों में फिस्ट करता है डियाम में पर जापह ड़क वहते हैं और वह किसम में रहते हैं और अगर कोई इंसान वर्ष नहदी में जाता है तो वह उसको मारते और उसका लिवर इसको हमकली जा केते हैं उसको खाते हैं इन कापा को ज्यादा कुकुंबर से बहुत प्यार है नमबर 3 क्राकेन आपने जायंट स्कूट को तो कभी मूवी में देखा ही होगा पर क्या आपने इसको असली में देखा है जी हाँ गाइस ये असली में एकजिस्ट करता है क्राकेन को पहरा 12 सेंचुरी में देखा गया था ये 2.5 किलोमीटर लंबा है समंदर के बीच में जब कुछ डाकू जहाज लेके जा रहे थे तभी अचानक समंदर से क्राकेन निकला और उनके जहाज को निगल लिया तब खुश किस्मति से 6 लोग बच गे और उनका ये दाव 2006 में 24 फीट का एक जाइंट स्कूीड मिला था नमबर फूर रेड लायन फिस्स दूस्तों रेड लायन फिस्स समंदर में पाने वाले खुपसुरत क्रियेचर्स में से एक है ये मसली सिर्फ 17.7 इंचेस या 45 सेंटीमीटर तब ग्रो कर सकती है आपने लायन के में या उसके स पास भी है ये मचली जितने सुंदर दिखती है उतनी ही खतरनाक है रेड लायन फिस्स का बाल आक्चुली में बाल नहीं है ये एक टाइप का श्ट्रिंग है और इस श्ट्रिंग में टोटल 16 नुकीले काटे होते है जो बहुत भेनमस है इसका एक कांटा हुमन के बॉड़ में ही मार सकता है नमबर फाइब आज की लाश्ट टोपिक साल्फा मेगियोरे साल्फा मेगियोरे इस दुनिया का एक अजीब टाइप का क्रियेचर है जो की पूरा ट्रांसफेरेंट है इस मचली के अंदर कुछ भी दिखाई नहीं देता सिर्फ ये जो खाता है वही दिख साल्फा मेगियोरे को न्यूजिलांड में एक मचवारे ने पकड़ा था एक्चुली मचवारे को ये मचली आक्सिडेंटली मिल गया था साल्फा मेगियोरे को 2016 में डिस्कोवर किया गया था सिर्फ इस मचली का एक फोटो लेने के बाद उस मचवारे ने साल्फा मेगियोर में काउंट किया जाता है आखेकार बहुत दिन के बाद एक money earning आप आया है आपके लिए यह और कोई नहीं यह MPL आपने इसका नाम तो सुनाई होगा आप MPL में बहुत सारी गेम खेल सकते हैं इसमें PUBG और Free Fire भी खेल सकते हैं और ऐसे ही money earn कर सकते हैं शार्टिंग में आपको 10 रुपीज फ्री में मिल जाएगा आपने जितना money earn किया है उसको Paytm, David Card या UPI के थ्रूँ ट्रासफर भी कर सकते हैं वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास वाले घंटी को भी दबातीजिए ताकि आने वाले नोटिपिकेशन आप सबसे पहले तक सके अगर हो सके तो शेयर भी कर लेना पर सब्सक्राइब जरूर करना मिलते हैं अ कुछ